नमस्ते दोस्तों, तो चलिए आज बात करते हैं गर्मी के मौसम की। अब जैसे कि आप जान रहे हैं कि गर्मियों में बहुत सी दिक्कतें आ रही हैं, कहीं पे गर्मी लग रही है, पानी की दिक्कत है, लेकिन गर्मियों के सीजन में एक फल ऐसा है जो कि काफी सस्ता मिल रहा है और इसे खाने से बहुत से फायदे होते हैं, और वो है खरबूज। इंग्लिश में हम इसे muskmelon भी कहते हैं। और जैसे कि आप जान रहे हैं कि ये खरबूज आपको आजकल मार्केट में 30 से 40 रुपए किलो मिल जाता है। तो दोस्तों, और दूसरा फल जो मिलता है तरबूज। तो आज इन्हीं फलों के बेस्ट पार्ट से लेके इन्हीं फलों के वेस्ट पार्ट को भी हम यूज करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो इसे लाइक करें। तो सबसे पहले बात करते हैं खरबूजे के फायदे की। ये एक लो कैलोरी food है जिसमें बहुत ही एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स है। इसमें है vitamin C, vitamin A, potassium और डाइटरी फाइबर। muskmelon में होता है high quantity of water content, जो कि हमारी बॉडी को हाइड्रेट रखता है इस गर्मियों में। तो अगर हमारी जो बॉडी को फ्लूइड्स चाहिए होते हैं उसके लिए इसमें इतना वाटर कंटेंट होता है कि अगर आप इसका इंटेक लेंगे तो आप कभी भी डिहाइड्रेटेड फील नहीं करेंगे। muskmelon में होता है हाई फाइबर कंटेंट जो कि डाइजेशन में हेल्प करते हैं। साथ ही साथ ये कॉन्स्टिपेशन को तो हटाते ही हैं और जो हमारी बाउल मूवमेंट होती है उसे स्मूथ बनाते हैं। अब जैसे दोस्तों आपने कहावत सुनी होगी, आम तो आम गुठलियों के भी दाम, ठीक तरीके से इस खरबूजे के लिए भी हम यही कहेंगे, क्योंकि खरबूजे का जो पल्प होता है, बेसिक फ्रूट होता है, इससे तो आप बहुत सारी चीजें बना ही सकते हैं। जैसे आप खरबूजे का शेक बना सकते हैं, इससे स्मूदीज बना सकते हैं, इसे एज अ फ्रूट खा सकते हैं। लेकिन जो खरबूजे के अंदर सीड्स होते हैं वो भी काफी किफायती होते हैं। और ये जो खरबूजे के बीज है, जब आप मार्केट में लेने जाएं तो आपको 150 से 200 रुपए के 100 ग्राम मिल जाते हैं। इसे आपको पता है आप घर पे ही फ्री में बना सकते हैं। तो जब भी आप खरबूजा लाएं, अक्सर आप इसके बीज को फेंक देते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। हमें इनके बीज को अलग से निकालकर कोई भी छन्नी लेनी है। मैंने तो यहाँ पे इस तरीके की छन्नी ली है, आपके घर में आटा छानने की या जो भी छन्नी हो आप वो ले सकते हैं। बेसिकली इसके जो ये पल्प लगा है हमें इसे धोना है, तो आप इसे रनिंग वाटर में 1 से 2 बारी पानी में धो लें तो आप देखेंगे कि सारा पल्प निकल गया और ऊपर बीज ही बीज रह गए हैं। अब हम इसे हल्का सा सुखा देंगे और सुखाने के बाद आप देखेंगे कि ये हमारे ड्राई हो गए हैं। और सबसे बड़ा टास्क होता है इसके छिलकों को निकालना। या तो आप बैठे बैठे इनके छिलकों को निकाल सकते हैं, नहीं तो इसके लिए भी बहुत ही आसान तरीका है। हमें लेनी है एक कढ़ाई। अब कढ़ाई को आप मीडियम फ्लेम में गरम कर लें। आप सारे के सारे के बीज इसमें डाल दें और अब इसे मीडियम फ्लेम में लगातार चलाते रहें।
आप देखेंगे कि 6 से 7 मिनट में ये चट-चट करके खुलने लगे हैं और इसी तरीके से आप सारे के सारे बीज निकाल सकते हैं और स्टोर करके रख सकते हैं। इन सीड्स के भी बहुत से फायदे होते हैं। एक तो ये रिच इन प्रोटीन होते हैं, ये होते हैं फाइबर से भरपूर। दूसरा ये हमारी बोन्स हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। आप इसे हमारे वेट लॉस और इम्यूनिटी बूस्ट के लिए भी यूज कर सकते हैं और साथ ही साथ हमारी स्किन के लिए भी काफी फायदेमंद होते हैं। तो ये जो खरबूजे के बीज अब हमने स्टोर करके रखे हैं, इसे हम काफी सारी चीजों में यूज कर सकते हैं। खासकर ये यूज होते हैं बेकिंग के लिए, ड्रेसिंग करने के लिए हमारी ब्रेड्स को। ये हमारी मिठाइयों में भी यूज होते हैं, जैसे कि बूंदी के लड्डू अगर आप बना रहे हैं या सोहन पापड़ी में भी आप इन बीजों को डाल सकते हैं। इनसे बनती है बहुत सारी कन्फेक्शनरी आइटम्स। सुपारी में भी आपने देखा होगा बहुत जगह पे ये खरबूजे के बीज ऐड होते हैं। साथ ही साथ ये बहुत सारी रिफ्रेशिंग ड्रिंक्स और स्नैक्स में भी यूज होते हैं। खरबूजे की बात तो हो गई, अब करते हैं गर्मी के दूसरे फ्रूट यानी तरबूज की बात। ये भी मार्केट में आपको 20 से 30 रुपए किलो तो मिल ही रहा है और इसके भी बहुत से फायदे हैं। सबसे पहले तो यही फायदा है कि इसमें होता है 92% वाटर कंटेंट। तो जब भी गर्मियों में आपको हाइड्रेटेड रहना है तो आप तरबूज खाएंगे तो इससे आप हाइड्रेटेड फील करेंगे और आपको डिहाइड्रेशन भी नहीं होगी। तरबूज की बात करें तो ये हेल्प करता है हमारे ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन करने के लिए और ये हमें एड करता है वेट लॉस में। साथ ही साथ ये हमारी किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करता है और ये हमारी डेंटल हेल्थ के लिए भी काफी अच्छा फ्रूट है। अब बात करते हैं इस तरबूज से आप क्या क्या बना सकते हैं। आप चाहे तो इसकी स्मूदी या शेक्स भी बना सकते हैं, नहीं तो आप बच्चों के लिए इनकी पॉप्सिकल्स बना सकते हैं, जिसकी recipe बहुत ही आसान है। इसके लिए हमें सबसे पहले तरबूज का जूस निकाल लेना है। तो यहाँ पे आप किसी भी ब्लेंडर जार से या अगर आपके पास जार नहीं है तो छन्नी की मदद से जूस को निकाल लें। इसके बाद हम इस जूस को पकाएंगे। पकाने में हमें इसके साथ डालना है हल्की सी चीनी और आप चाहे तो इसमें कॉर्नफ्लावर का थोड़ा सा सिरप भी डाल सकते हैं, जिससे कि ये थोड़ा सा थिक हो जाए। अब इसे हमें 3 से 4 मिनट के लिए पकाना है ताकि ये अच्छे से गाढ़ा हो जाए और उसमें जो थोड़ा सा वाटर कंटेंट है वो कम हो जाए। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये अब अच्छे से हो गया है तो गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे अब पॉप्सिकल मोल्ड्स में या किसी भी बर्तन में जमने रख दें। अब जब भी बच्चों को गर्मियों में डिहाइड्रेटेड फील कर रहे हो या उन्हें रिफ्रेश होना है तो ये पॉप्सिकल आइसक्रीम जरूर खिलाएं। तो जैसे कि खरबूजे का वेस्ट पार्ट मैंने आपको बताया था कि आप रखें, इसी तरीके से तरबूज के भी जो ये साइड के कॉर्नर्स होते हैं इससे आप बना सकते हैं बच्चों के लिए यमी यमी जेलीज। अब इन जेलीज को बनाने के लिए बहुत ही आसान है। इसके लिए हमारे पास जो ये तरबूज का वेस्ट है, छिलका, इसका ये किनारे से ग्रीन पार्ट हटा लें। तो अब आप देखेंगे कि आपको तरबूज का ये छिलका मिल गया बिल्कुल व्हाइट कलर का। अब इस छिलके को हम लंबा काट कर छोटे छोटे पीसों में काट लेंगे। तो यहाँ ये सारे पीसेस कट गए हैं। अब हम पैन में लेंगे लगभग 1 लीटर पानी और इसे 5 से 7 मिनट तक तब तक उबालेंगे जब तक कि ये ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाएगा। पानी मेरा उबल गया और मैंने पानी में ये सारे छिलकों को डाल दिया है कि जैसे जैसे ये उबलते जा रहे हैं इनका कलर हल्का हल्का ट्रांसपेरेंट होता जा रहा है। तो लगभग 7 से 8 मिनट में ये ट्रांसपेरेंट हो गए। तो अब गैस का फ्लेम बंद कर दें। अब हम इन्हें छान लेंगे ताकि इनका सारा पानी निकल जाए। तो यहाँ देखेंगे कि हमारी ये टूटी फ्रूटी लगभग रेडी हो गई है, लेकिन अभी ना इसमें मिठास है। तो मिठास के लिए हमें क्या करना है कि हम फिर से लेंगे लगभग आधा लीटर या 2 ग्लास पानी और इसमें डालेंगे हम चीनी, और चीनी में अब हम इन्हें पकाएंगे लगभग 4 से 5 मिनट के लिए। बेसिकली हमें इनमें चीनी की एक कोटिंग डालनी है, तो बस वो कोटिंग डाल के आप इन्हें पका लें। तो आप देखेंगे कि ये अच्छे से कोट हो गई है और अब आप इसे बाहर निकाल लें। अब क्योंकि जो हमारी टूटी फ्रूटी कैंडीज होती हैं वो कलरफुल होती हैं, तो अब मैं इन्हें अलग अलग 4 कलर्स का बनाऊंगी। तो बस फ्रूट कलर्स की मदद से इन्हें डिफरेंट कलर्स दे दूंगी। तो यहाँ देखेंगे कि अब कलरफुल हो गई है और अब इन्हें हम नॉर्मल धूप में या रूम में सुखा लेंगे एक दिन के लिए। और एक दिन सूखने के बाद आप देखेंगे कि तरबूजे के वेस्ट से हमने कितनी सारी ये टूटी फ्रूटी कैंडीज बना ली हैं। आप इन्हें मार्केट में लेने जाएंगे तो आपको यही 100 रुपए की मिलेगी। तो दोस्तों ये तो मैंने आपको बताया तरबूजे और खरबूजे के फायदे, कैसे आप उसके फ्रूट्स को और उनके वेस्ट को भी यूज कर सकते हैं। तो अभी भी गर्मियां बची हैं और इतना सस्ता सा ये फल मिल रहा है, तो इसे जरूर अपने रोज की डाइट में लें। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा तो मुझे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा और मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.